प्रिया बंदो इस ज्ञान की गंगा में एक आपको मैं आज बिंदू वताने जा रहा हूँ एक आदसी के बारे में प्राय करके अधिकांस तै लोगों को और ब्रांतियां होती हैं को एक आदसी होती हैं कई लोग हमसे पूछते महारा जी कौन से एक आदसी करें तो एक आदसी में एक हमारा मीमान सा एक गड़त है बैसनव समाज का दसमी भेदा एक आदसी कभी नहीं करनी चाहिए दसमी बेदाकार्थ होता है कि यदि रात्तृ बारे बजे तक या ग्यारे बजे भी कोई को विद्वान मानते हैं रात्ति ग्यारे बजे तक दसमी है तो अगले दिन एक आदसी होते हो भी एकड़ति नहीं किया जा सकता और एकादसी अगर अगले दिन है और रात्री को दस में तो नहीं किया जा सकता अगर दस में आपकी रात्री ग्यारे बज़े से पहले समापण हो जाती है तो अगले दिन एकादसी होती है कुछ लोगों का मानना एक सब उदियात उदियात केवल मात्र जो इसमार्तक समाज होती है इसमार्तक क्या है वैस्टनव क्या है ये मैं आपको यदपी बिस्तार पुर्वक बताऊंगा किन्तो अभी संशिप्न इतना बता देता हूं जो मूर्ती पुजा को नहीं मानते भगवान को खाली एक निरंकार रूप में मानते हैं उन्हें इसमार्तक कहते हैं जो मूर्ती पुजा करते हैं जनेव कंठी धारन करते हैं जने हम वैस्णव स्रेणी की संग्या देते हैं तो वैस्णव लोग जो होते हैं जने कंठी पेनने वाले मुर्ति पूजा करने वाले गुरुधारन करने वाले उनकी एकादसी better के सकते हैं एकादसी वेदा नहीं गरते जैसे कि अभी तीस तारीक मंगलवार यानी कि तीस नवंबर मंगलवार को एकादसी इसमार्तकों की है चूंकि जो दस्मी है वो सौंबार को साड़े ग्यारे बजी तक है इस कारण से मंगलवार को वैस्नमों को बृत नहीं करना है वैस्नम लोगों को बृत जो करना है वो करना है बुद्धुबार के दिन बुद्धुबार के दिन दौदसी बेदाए वो एकादसी हमारे लिए लावदायक होती है और अगले दिन भी हमें इस बात का द्यान रखना है कि एकादसी के दिन अगर कोई व्यक्ति ब्रत भी नहीं कर पाता है बैसे तो ब्रत करना चाहिए एकादसी के ब्रत के बारे में आ अर्म अर्थ काम और मोक्ष चारों पुरसार्थों की प्राप्ति होती है चूंकि मुर्णाम के राक्षस को एकादसी मा की सकती ने और बद किया था भगवान स्री विश्णों का साहेता किया था उस दिन एकादसी तिथी थी भगवान स्री विश्णु उस मुर्णामत जब ठक गे और लुए और मुछ ने और ऑचानक अटेक करना चाहा तो भगवान विश्णु के सरी से सक्ति उत्पन होई ओ सक्ति गणा एक आदल शी कहलाया और भगवान उसे मुछ नामक दात्यों को समवत कर दिया यह भगवान विश्णु जगेत व देवी खडी थी कि आपका प्रित करेगा उसके जीवन में धर्म आर्थ और कामवोक्ष चारों पुरसार्थों की प्राप्ति सुनिश्चित होगी इसमें कोई किसी प्रकार का संधे नहीं है लेकिन हमें निर्णे ये करना है यदि आप वैस्णव हैं तो अगले दिन वाली एकाथी जो दो लिख बात को समझना आपके लिए परमाव सके जैश्री कुष्णा और जैश्री रादे